तो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास टेन का साइंस का महत्वपूर्ण numerical कराने वाला हूं। अगर आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि आप अगर क्लास टेन में हैं तो मैं क्लास टेन की तैयारी करा रहा हूं। इस वीडियो के माध्यम से आप नब्बे परसेंट प्लस लाएंगे, नब्बे परसेंट प्लस लाए हों। ठीक, समय न गंवाते हुए हम लोग महत्वपूर्ण numerical को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये कहता है कि किसी विद्युत बल के तंतु में 0.5 एम्पियर की धारा 10 मिनट तक प्रवाहित होती है, परिपथ में प्रवाहित विद्युत आवेश की गणना कीजिए। वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये आपके Board exam में अवश्य पूछ सकता है। ठीक, सबसे पहले देखिए हमके हम लोगों को क्या क्या दिया है। तो हम लोग क्या दिया है, किसी विद्युत बल में तंतु में पाँच जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर की जो धारा है वो 10 मिनट तक प्रवाहित हो रही है, यानी कि आई बराबर कितना दिया है, zero point five ampere, zero point five ampere. और आपको समय कितना दिया है, टी बराबर 10 मिनट, 10 मिनट। मिनट को आपको सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक, मिनट को आपको सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो टेन इंटू सिक्सटी, ठीक, तो कितना हो जाएगा, 600 सेकेंड हो जाएगा, ठीक, 600 सेकेंड, ठीक। अब देखिए आपको आई मिल गया और टी मिल गया, आपको फाइंड क्या करना है, तो लिखा है कि विद्युत आवेश की गणना कीजिए, यानी कि आपको Q बराबर Q find करना है, ठीक। तो एक फॉर्मूला होता है Q बराबर I T, Q बराबर I T। तो आपको I दिया है यानी कि एम्पियर दिया है और T दिया है यानी कि सेकेंड दिया है। तो इस फॉर्मूले से आप आंसर निकाल सकते हैं। तो इस फॉर्मूले से आंसर कैसे निकलेगा, देखिए Q बराबर I, I कितना दिया है 0.5 एम्पियर, 0.5 एम्पियर। आपको T कितना दिया है, तो T आपको दिया है 600 सेकेंड, 600 सेकेंड। अब आप 0.5 एम्पियर और 600 सेकेंड को मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 300 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 300 आ जाएगा, 300 कुलाम, ठीक। आवेश का मात्रक क्या होता है, तो कुलाम होता है, इसलिए आप एग्जाम में कुलाम जरूर लिखेंगे, तभी आपको फुल आंसर, फुल नंबर मिलेगा, ठीक। तो आपका सही हो जाएगा 300 कुलाम। तो आइए हम लोग दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, किसी परिपथ में प्रति मिनट 180 कुलाम आवेश प्रवाहित हो रहा है, परिपथ में बहने वाली धारा ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि क्या क्या दिया है, ठीक। किसी परिपथ में प्रति मिनट यानी कि प्रति मिनट यानी कि एक मिनट में, ठीक, तो टाइम कितना दिया है, एक मिनट। तो एक मिनट में कितना सेकेंड होता है, तो एक मिनट में 60 सेकेंड होता है, ठीक। 180 कुलाम आवेश प्रवाहित हो रहा है, हो रहा है यानी Q बराबर 180 कुलाम, कुलाम, ठीक।
परिपथ में बहने वाली धारा ज्ञात कीजिए। परिपथ में बहने वाली धारा ज्ञात करना यानी कि आपको आई ज्ञात करना है, ठीक, एम्पियर, ठीक। तो आपका एक फॉर्मूला होता है Q बराबर I T, Q बराबर I T, आपको आई ज्ञात करना है। तो आई का क्या फॉर्मूला हो जाएगा, आई बराबर Q बाई टी, यानी कि जो टी है वो आई के साथ मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, इसलिए हो जाएगा आई बराबर Q बाई टी, ठीक। अब इस फॉर्मूले पे आप रख दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। Q कितना है, Q दिया है एक सौ अस्सी कुलाम, एक सौ अस्सी बट बाई टी कितना है साठ, साठ इक्वल टू कितना आई, ठीक। तो आप इसे कटा दीजिए, ठीक, डिवाइड करिए, छः, जीरो से जीरो कैंसिल, छः अठारह तीन, यानी कि आई बराबर कितना हो जाएगा तीन एम्पियर, तीन एम्पियर आपका ये आंसर हो जाएगा, तीन आई बराबर तीन एम्पियर। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, एक चालक पर सामान्य अवस्था में पाँच इलेक्ट्रॉन अधिक हैं, चालक पर आवेश की मात्रा एवं प्रकृति बताइए। आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं हम लोग को क्या क्या इसमें दिया है, ठीक। तो हम लोग क्वेश्चन में क्या दिया है कि सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कितने अधिक हैं, तो इलेक्ट्रॉन पाँच अधिक हैं, तो एन बराबर कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। और क्या दिया है, चालक पर आवेश की मात्रा एवं प्रकृति बताइए, ठीक। तो एक आप लोगों का फॉर्मूला होता है Q बराबर एन ई, Q बराबर एन ई। आप पर आप जानते हैं कि E जो होता है वो कितना होता है, E बराबर one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस। ये हमेशा क्वेश्चन में आप लगाएंगे, ठीक, ये हमेशा फिक्स रहता है, one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस। तो आप इस फॉर्मूले पे अपना रख ली, रख दीजिए। तो Q बराबर एन कितना दिया है, फाइव दिया है, into one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस। तो Q बराबर कितना हो जाएगा, आप फाइव से वन पॉइंट सिक्स में मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा, छः पाँच तीस पाँच तीन, three point zero into ten पे पावर माइनस उन्नीस। तो आपका इतना कुलाम क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। तो देखिए हम लोग का क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, किसी चालक का कुल आवेश eight point zero into ten पे पावर माइनस उन्नीस कुलाम है, जो कि ऋणात्मक है, इस पर कितने इलेक्ट्रॉन की अधिकता होगी। जैसा कि मैंने पिछले क्वेश्चन में दिया था कि सामान्य अवस्था में पाँच इलेक्ट्रॉन कितने थे, अधिक थे, यानी कि पाँच इलेक्ट्रॉन अधिक थे। आपको इसमें बताना है कि कितने इलेक्ट्रॉन अधिक होंगे, तो आपको क्या निकालना है, एन निकालना है, ठीक। आपको क्या निकालना है, एन निकालना है, ठीक, आप ये निकालना है। अब आपको क्या क्या क्वेश्चन में दिया है सबसे पहले ये देख लीजिए। क्वेश्चन में आपको दिया है किसी चालक का कुल आवेश eight point zero into ten पे पावर माइनस उन्नीस है, यानी कि Q बराबर कितना है, eight point zero into ten पे पावर माइनस उन्नीस।
अब आपको एन निकालना है तो आपका तो फॉर्मूला हो जाएगा क्यू बराबर एन ए, क्यू बराबर एन ए, ठीक। ये इस फॉर्मूले पे आप रख देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्यू आपको कितना दिया है, eight point zero into ten पे पावर माइनस उन्नीस है, उन्नीस, ठीक। अब देखिए आपको ई कितना मैं मैंने बोला था one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस इक्वल टू एन, यहाँ पे कुछ नहीं दिया है तो इंटू हो जाएगा, ठीक। ई कितना हो जाएगा one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस। अब देखिए एन के साथ ये जो है मल्टीप्लाई में है, यानी कि ई जो है मल्टीप्लाई में है, तो इधर जाएगा तो कि, किसमें हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। तो एन बराबर कितना हो जाएगा, एट दशमलव जीरो इंटू टेन पे पावर माइनस उन्नीस divide by one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस। अब देखिए टेन पे पावर माइनस उन्नीस बटे में टेन पे पावर माइनस उन्नीस ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक। पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो गया क्योंकि एक स्थान पे है। अब सोलह पाँच अस्सी, यानी कि एन बराबर कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो आपके इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, फाइव अधिक होंगे, ठीक। आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग को क्या दिया है, सबसे पहले आप लोगों को जो दिया है उसको आप लोग नोट कर लीजिए। तो आपको दिया है एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो Q बराबर कितना दिया है आपको, एक दिया है, ठीक। Q बराबर एक दिया है, N आपको फाइंड करना है। तो एक फॉर्मूला होता है Q बराबर एन ए, Q बराबर एन ए। तो आप सबसे पहले इस फॉर्मूले में आप Q पुट कीजिए, Q equal to N into E कितना होता है one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस, ठीक। अब जो ये n के साथ मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो वन इक्वल टू वन बटे में one point six into ten पे पावर माइनस उन्नीस, ठीक। अब देखिए टेन पे पावर जो माइनस उन्नीस है वो नीचे माइनस में ऊपर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी कि वन इंटू टेन पे पावर उन्नीस बटे में वन पॉइंट सिक्स, ठीक। अब देखिए यहाँ से दशमलव हटेगा तो ऊपर एक जीरो बढ़ेगा, ठीक। दस ब, दस इंटू टेन पे पावर उन्नीस बटे में सोलह। अब आप इसे कटा दीजिए, ये दो से कटाएंगे तो पाँच बार में, ये आठ बार में कट जाएगा, ठीक। ये पॉइंट बढ़ाएंगे जीरो हो जाएगा, कितने बार में चला जाएगा, आठ छके अड़तालीस, आठ छके अड़तालीस, दो जीरो आठ दूना सोलह, जीरो दशमलव सिक्सटी टू इंटू टेन पे पावर उन्नीस कूलाम, नहीं इलेक्ट्रॉन, ठीक। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लिख सकते हैं आप, एन इक्वल टू, ओके, आपका ये आंसर हो जाएगा, ठीक।
दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए।